Hello and welcome everyone, welcome to GRS Technical. तो कैसे हैं आप सब? आज के इस वीडियो में मैं रिव्यू करने वाली हूँ hit स्प्रे का। तो आज के इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर बजाइएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक भी शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए बिना समय गंवाए आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी देख सकते हैं, ये है hit for mosquitoes and flies, यानी कि अगर आपके घर में बहुत ही ज़्यादा मक्खियाँ हो गई हैं या मच्छर बहुत ही ज़्यादा हो गए हैं तो अगर आप इसको स्प्रे करते हैं तो मक्खियाँ और मच्छर मर जाते हैं और आप डेंगू से और मलेरिया से बच सकते हैं। यहाँ पे जैसा कि लिखा भी हुआ है, किल्स डेंगू किल्स मलेरिया। तो अगर आपके घर में मच्छर मक्खी नहीं रहेंगे तो आपको डेंगू और मलेरिया का भी खतरा नहीं रहेगा। बात करें अगर इस प्रोडक्ट के बारे में तो ये ब्लैक कलर की पैकेजिंग में कुछ इस तरीके से अट्रैक्टिव लगती है और आई कैची लगती है। बात करें अगर इस प्रोडक्ट के बारे में तो इसका जो नेट कंटेंट है वो 320 मिलीलीटर या फिर 160 196 ग्राम है इसके अंदर। इस प्रोडक्ट को आपको यूज़ कैसे करना है तो यदि आपके अगर आपके घर में बहुत ही ज़्यादा मक्खियाँ हैं, मच्छर हैं, तो आप इसको शाम के टाइम पर आप अपने पर्दे के पीछे, सोफ़े और बेड के नीचे या फिर अलमारी के नीचे इस पर स्प्रे कर सकते हैं, या फिर जहाँ पर भी आपको मच्छर दिखे वहाँ पे आपको इसको स्प्रे कर देना है, जिससे कि वो दूर भाग जाए आपसे या फिर वो मर जाए। तो मोस्टली जो मच्छर होते हैं वो कोने के साइड में ही होते हैं या फिर ऐसे जगह पे होते हैं जहाँ पे अंधेरा हो, डार्क एरिया हो, तो वहाँ पे होते हैं। तो वहाँ पे आपको इसको स्प्रे करना है जिससे कि आपको रात में सोते टाइम मच्छर ना काटे। बात करें अगर इस प्रोडक्ट के बारे में तो ये जहर है, विष है, यानी कि पॉइजन है, तो आपको इसको बच्चों से बहुत ही ज़्यादा दूर रखना होगा, नहीं तो अगर बच्चे अगर इस पर कंज्यूम कर लेंगे तो बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल उनके हेल्थ के लिए हो सकता है। बात करें अगर इस प्रोडक्ट के बारे में तो इसके अंदर बहुत सारे इंग्रेडिएंट ऐड किए गए हैं जो कि हार्मफुल हैं कंज्यूम करने के लिए, तो अपनी पहुंच से इसको मतलब दूर रखिए। कभी भी अगर आप इसको यूज़ कर रहे हैं तो अपने नाक पे दुपट्टा या फिर कुछ हैंकी वगैरह रख करके यूज़ करिए, क्योंकि अगर आप इसको स्मेल कर लेते हैं तो आपके हेल्थ के ऊपर बहुत ही ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। तो इसको अपने से बिल्कुल सोच समझ के यूज़ करिएगा और बच्चों की पहुंच से इसको दूर रखिएगा। इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग डेट है और इसकी जो प्राइस है वो यहाँ पे नीचे लिखी हुई होती है। तो ये जो प्रोडक्ट जो मैंने परचेज़ किया है उसकी एमआरपी है वन सिक्सटी रुपीज़, बट अगर आप ऑनलाइन परचेज़ करोगे तो आपको वहाँ पे से डिस्काउंट मिल जाएगा। इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट है मार्च 2019 और इसकी एक्सपायरी डेट है अप्रैल 2021। तो मीन्स आपको एक्सपायरी होने से पहले इस प्रोडक्ट को यूज़ कर लेना है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। आशा करते हैं कि आपको इसका रिव्यू अच्छा लगा होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो हमारा पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, साथ ही साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर बजाइएगा। Thanks for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम।